तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि ट्विटर्स कितने टाइप के होते हैं। तो दोस्तों मोस्टली मैं आपको चार ट्विटर्स बताने वाला हूं जो कि पूरा होम के लिए ही बेसिक अप्लायंस आपको मिलेगा, यानी कि पूरा घर के लिए ही यूज़ होगा, बाहर का मैं कोई नहीं दिखाऊंगा, केवल जो कि मतलब आप घर पर यूज़ कर सको ऐसा चार ट्विटर आपको बताऊंगा जो कि बेस्ट क्वालिटी वाला, यानी कि ब्रांड में नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको ट्विटर के आ, नेम बता दूंगा कि ये ये नेम है और आप जाके लेके आ सकते हो। तो दोस्तों आज का वीडियो इसी टॉपिक पे है, इसको अपन शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर मेरा नाम नहीं पता तो मैं बता देता हूँ, मेरा नाम है चिराग और आप देख रहे हैं djguruchirag YouTube channel. तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, और साथ ही में वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो पसंद आती है तो, नहीं आती है तो डिसलाइक कर देना, और डिसलाइक करते हो तो कारण बताना कि क्यों डिसलाइक किया कमेंट बॉक्स के अंदर। तो दोस्तों अब फाइनली अपन वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि अपने ट्विटर जो है कितने टाइप के होते हैं। तो पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि किसी मेरे भाई को यही नहीं पता कि ट्विटर क्या होता है। तो दोस्तों ट्विटर ऐसा एक डिवाइस होता है, यानी कि एक ऐसा यूनिट होता है, ड्राइवर यूनिट होता है जो कि स्पीकर की हाई फ्रिक्वेंसीज़ को प्ले करता है, यानी कि जो हाई फ्रिक्वेंसी यानी तीखी आवाज़ होती है उसको ट्विटर प्ले करता है। ठीक है, तो अब वो प्ले करता है तो उसके लिए कुछ चार ट्विटर्स मैं आपको बेस्ट बताने वाला हूँ कि चार कौन कौन सी कंपनियाँ बेस्ट हैं। तो दोस्तों पहली बात मैं आपको बता देता हूँ कि ट्विटर मोस्टली चार प्रकार के नहीं होते हैं, ट्विटर और भी प्रकार के होते हैं, लेकिन मैं अभी चार ही बनाने वाला हूँ और चार ही बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चारों कौन कौन से उसका नाम मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों पहला ट्विटर आता है अपना पेपर कौन में आता है, यानी कि पेपर ट्विटर उसको बोल सकते हैं। दूसरा आता है अपना पीजीओ ट्विटर, ठीक है, पीजीओ ट्विटर, और तीसरा आता है अपना DomeTweeter, और चौथा आता है अपना Silk tweeter. तो दोस्तों ये चारों ट्विटर आते हैं।
अब दोस्तों चार ट्विटर है तो यार चारों का कुछ ना कुछ अलग डिफरेंस तो होगा ही सही। कौन सी फ्रीक्वेंसी पे बजते होंगे, क्या उनके अंदर मटेरियल यूज़ करते हैं, क्या इनके जो बनने की मतलब टेक्नोलॉजी है कि ये किस टाइप से वर्क करते हैं, और चारों में क्या डिफरेंस है, चारों में से बेस्ट अपने लिए कौन सा है, चारों की प्राइस क्या है, सारा आज इसी वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो को लाइक करना और स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि पूरा वीडियो देखोगे तो आपको दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों अब अपन एक एक करके बात करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं अपन पेपर ट्विटर के ऊपर और उसको देखते हैं कि उसके अंदर क्या क्या अपने को डिटेल्स देखने को मिलती है, क्या क्या क्वालिटी देखने को मिलती है। तो चलते हैं अपने अपने पेपर ट्विटर के ऊपर।
तो भाई लोग ये रहा पेपर ट्विटर। दोस्तों पेपर ट्विटर ऐसा होता है जिसके अंदर आपको पीछे की साइड तो हमेशा सारे ट्विटर्स में पैक मिलेगी, लेकिन इसका जो पेपर होगा वो मतलब कौन होगा, पेपर में होगा पहली बात तो। दूसरा बात ये कि वो जो कौन होगा वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होगा, यानी कि एक परसेंट भी कौन में आपको मूवमेंट नहीं देखने को मिलेगी, यानी कौन को कोयल से और बॉडी से बिल्कुल सटा के चिपका के देते हैं ताकि वो केवल हाई फ्रिक्वेंसीज़ को ही प्ले करे, लो फ्रिक्वेंसी और हो सके जितना मिड फ्रिक्वेंसी उसके अंदर कम किया जा सके। तो दोस्तों ये होता है पेपर ट्विटर का सेटलमेंट। अब मैं आपको बताता हूँ फ्रीक्वेंसी रेंज डिटेल्स और प्राइस क्या क्या है रहती है इनकी, और फिर चलते हैं अपने अगले ट्विटर के ऊपर। तो दोस्तों स्क्रीन पे आ गई होगी सारी प्राइस डिटेल, और अब चलते हैं अपन आगे वाले ट्विटर के ऊपर जो कि अपना है पीजीओ ट्विटर।
तो भाई लोग ये आता है पीजीओ tweeter. पीजीओ tweeter थोड़ा अच्छा होता है पेपर tweeter के मुकाबले, क्योंकि जो पेपर tweeter होता है वो थोड़ा सा मिड भी निकालता है, लेकिन पीजो tweeter मिड बहुत कम निकालता है, केवल ये हाई सी आपको निकाल के देता है। और दोस्तों ये प्राइस में थोड़ा सा ज़्यादा आता है, लेकिन इसकी मतलब क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी आपको मिलती है। अगर आप लेना चाहते हैं दोनों में से एक तो पीजीओ लेना प्रीफर करिएगा। दोस्तों पीजीओ tweeter का यही क्वालिटी होता है, साथ ही में इसके अंदर भी आपको कुछ इसी टाइप का सिस्टम दिखता है, लेकिन पेपर की जगह कौन होता है प्लास्टिक के अंदर, इतना सा आप समझ लीजिएगा। और इसका एक एलिमेंट होता है जिसको बोलते हैं पीजीओ एलिमेंट, अगर उस पर भी डिटेल चाहिए तो वीडियो अगला आएगा। दोस्तों ये होता है पीजीओ tweeter, इसका प्राइसिंग डिटेल्स और फ्रीक्वेंसी वगैरह भी आपको अब स्क्रीन पे दिख ही गया होगा। तो चलते हैं अगले tweeter पे जो कि है DomeTweeter. तो दोस्तों अगला आता है DomeTweeter. ये ओनली और ओनली इसकी हाई रेंज वाली फ्रीक्वेंसी की वजह से ही जाना जाता है कि इसकी जो ट्रेबल होती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई और आप कह सकते हैं कि कानों में चुभने वाली आती है, इसीलिए इसकी ज़्यादा वैल्यू होती है। मतलब कि म्यूज़िक स्टूडियो वगैरह में जो बॉक्स बनते हैं जिनके अंदर ओनली एक tweeter और एक woofer होता है, मिड नहीं होता है, उसके अंदर इसका ज़्यादा यूज़ किया जाता है। दोस्तों ये DomeTweeter भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अगर आपको हाई ट्रेबल सुनना पसंद है और आपके अगर घर के होम थिएटर की ट्रेबल लो है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसका प्राइस डिटेल और वो सब भी स्क्रीन पर आ गया होगा। चलते हैं अगले tweeter पे जो कि है Silk का tweeter, यानी कि Silk tweeter. भाई लोग इसको बोलते हैं Silk tweeter. ये काफ़ी ज़्यादा महंगा आता है इन तीनों ट्विटर्स के मुकाबले, लेकिन इसका सॉफ्ट ट्रेबल इतना ज़्यादा मतलब कि कह सकते हैं मशहूर है कि वो चीज़ आपको दूसरे के अंदर नहीं मिलेगा। यानी कि ये इसका बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ट्रेबल आता है, यानी कि आप इसको लगातार तीन से चार घंटा भी सुनोगे तो आपके कान में कभी दर्द नहीं होगा और अभी कभी भी आपका सिर दर्द नहीं होगा इस ट्रेबल के वजह से, यानी कि इसके ट्रेबल के वजह से कभी भी सिर दर्द वगैरह ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यानी कि आप इसको आराम से सुन सकते हो, मतलब कि कह सकते हैं लंबे समय तक, ज़्यादा देर तक आप इसको सुन सकते हो। सॉफ्ट ट्रेबल आता है, साथ में इसका हाइस जो है थोड़ा कम है, लेकिन इसके अंदर आपको हल्का फुल्का मिड भी देखने को मिलता है, जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे से गाने के अंदर मतलब कि सॉन्ग के अंदर क्वालिटी को मिक्स करता है। तो दोस्तों ये होता है अपना Silk tweeter. Silk tweeter इसका जो मैकेनिज्म है वो मैं आपको समझाता हूँ। तो दोस्तों एक Silk का जो कपड़ा होता है वो और उसके साथ में फाइबर में मिक्स करके उस Silk के कपड़े को हार्ड बनाया जाता है और फिर उस Silk के कपड़े को एक डोम का शेप दिया जाता है और उस डोम के अंदर आपको एक पीजो एलिमेंट डाल के और बड़े मैग्नेट के साथ में जो tweeter मिलता है उसको बोलते हैं Silk का tweeter. तो दोस्तों ये था Silk tweeter और चारों में से आपको कौन सा बढ़िया लगा मुझे बताना। मैं बताऊंगा अगर आपका बजट ज़्यादा कम है तो आप लीजिएगा पेपर tweeter, ठीक ठाक बजट है तो लीजिएगा पीजो tweeter. अगर आपको समझौता नहीं करना है क्वालिटी से तो आप लीजिएगा Silk tweeter. लेकिन Silk tweeter का मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि इसका शुरुआत ही सीधा तीन सौ दस या तीन सौ बीस रुपये से ऊपर से होता है। दोस्तों यही डिफरेंस है, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। आपका जो बेस्ट एक्सपीरियंस है वो मुझे बताना। अगर आप कोई सा tweeter यूज़ करते हैं तो कमेंट में उसका नाम ज़रूर से लिखना, ताकि मुझे भी पता चले कि भाई आपका जो मतलब कि चॉइस है वो क्या है। तो दोस्तों मिलता हूँ ऐसी किसी दूसरी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए देखते रहिए djguruchirag YouTube channel. Video पसंद आए तो लाइक करना, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक करना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों फाइनली मैं आपसे विदा लेता हूँ।